आदाब नाजरीन, मैं हूँ रियाज चौधरी और आप देख रहे हैं the world relation. आज हम आपको कुछ तस्वीरें जो है वो बताएंगे और उसको देखने के बाद आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर राय जो है वो दे सकते हैं और उसके बाद उसको शेयर भी कर सकते हैं। लेकिन बात हम करेंगे आज पीर पंचाल की कि पीर पंचाल के मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जब हादसात रूनुमा होते हैं तो उसके बाद इंतज़ामिया को, ट्रैफिक पुलिस को तनकीद का निशाना बनाया जाता है। और मैं आज कहूँगा कि वो तस्वीरें देखने के बाद आप खुद राय दें कि आखिरकार लोग इससे कितने जिम्मेदार हैं, क्या लोगों को भी अपनी जिम्मेदारी जो है वो समझनी होगी। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, ये तस्वीर ज़िला राजौरी की है और ओवरलोडिंग आप देख सकते हैं। ये देखने के बाद कि कोई हादसा रूनुमा होगा और कितनी जानें जा सकती हैं, क्या लोगों को समझ नहीं? क्या लोगों को अपनी जिम्मेदारी खुद समझनी नहीं समझनी होगी? इंतजामिया की तरफ से बारहा बार जो है कई कैंप्स लगाए जाते हैं और उस उसमें अवेयरनेस जो है वो दी जाती है, वायलेशन के लिए भी दी जाती है कि आप भी वायलेशन ना करें। अगर कोई वायलेशन कर रहा है तो उसकी इतला मुतलका पुलिस स्टेशन, मुतलका जिम्मेदारान जो डिपार्टमेंट है उनको दे सकते हैं और उसके बाद उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई होगी। हमने इससे कबल भी ARTO Rajouri से बात की, उन्होंने भी ये कहा कि लोग जो है जब तक इसमें साथ नहीं देंगे तब तक हम बहुत चीज़ों तक नाकाम हैं। अगर कहीं ओवरलोडिंग होती है तो कहीं चेकिंग हो रही है तो लोग कुछ फासला छोड़ के ही गाड़ी से उतर जाएंगे और पैदल चल के आगे चले जाएंगे ताकि ड्राइवर साहिबान के खिलाफ कार्रवाई ना हो। यानी कि साफ कहा जा सकता है कि लोगों की मिली भगत से ही ये जराइम बढ़ता है। लोग जब तक चाहेंगे तब तक ये जराइम, लोग जब तक चाहेंगे तब तक ट्रैफिक वायलेशन होती रहेगी, लोग जब तक चाहेंगे तब तक ओवरलोडिंग होती रहेगी। और जब हादसात रूनुमा होते हैं तब इंतज़ामिया को ये कहा जाता है कि इंतज़ामिया चेकिंग नहीं कर रही। तब उस ड्राइवर को भी कोसा जाता है कि इसकी लापरवाही की वजह से ये हुआ है। तब इंतज़ामिया को, सरकार को तनकीद का निशाना बनाया जाता है कि सरकार ने सड़कें ठीक नहीं की, हालांकि हमारी सड़कें पहले ही नहीं ठीक है, उसके ऊपर इंतज़ामिया को तो तवज्जो देनी चाहिए। बहरहाल लोगों को भी अपनी जिम्मेदारियों को समझना होगा।
कि उनकी जिम्मेदारियां क्या है। क्या उनको ये पता नहीं है कि इतनी बड़ी ओवरलोडिंग और कोई हादसा रोनमा होता है तो कितने लोगों की जानें जा सकती है। कोसने के बजाय पहले ही आप मुतलका डिपार्टमेंट को इतलात दे सकते हैं ताकि मुतलका डिपार्टमेंट जो है वो ऐसे वायलेटर्स के खिलाफ जो है वो कार्रवाई कर सके। ये तस्वीरें ज़िला राजौरी की है और राजौरी में किस तरह की वायलेशन जो है वो लगातार हो रही है, इसके ऊपर किसी की कोई नज़र नहीं, यानी कि लोग भी अपनी जिम्मेदारियों से काफ़ी दूर हैं और इसलिए अपनी जिम्मेदारियों को समझना होगा कि हमारी कितनी जिम्मेदारियां हैं, क्या हमारा फ़र्ज़ है, क्या बच्चों को लेके हमारी जिम्मेदारियां हैं। आपके बच्चे गाड़ियों के ऊपर किस तरह से लटक के खड़े हैं, अगर कोई गाड़ी हादसे का शिकार होती है तो उसके बाद आप ड्राइवर को कोसने के बजाय, इंतजामिया को कोसने के बजाय अपने बच्चों को भी तरबियत दे सकते हैं। ये छोटे छोटे नन्हे बच्चे हैं जो गाड़ियों के साथ चिपके हैं और ड्राइवर साहिबान भी अपनी जिम्मेदारियों से काफ़ी दूर है, काफ़ी लापरवाह है। आप भी पैसे के पीछे किसी की जान को खतरे में न डालें, अपने आप को भी खतरे में न डालें और चंद पैसों के लिए किसी की जान भी ना ले। अगर कोई छोटा बच्चा इस गाड़ी से गिर जाता है तो आखिरकार कौन जिम्मेदार होगा? जिम्मेदारी तो उस ड्राइवर के ऊपर ही लगेगी, उसी के खिलाफ कार्रवाई भी होगी और लोग इंतजामिया को भी कोसते रहे। मेरा ये कहना है कि आप इन तस्वीरों को देखने के बाद कमेंट बॉक्स में राय जरूर दीजिए, लेकिन अपनी जिम्मेदारी को भी समझना होगा ताकि आने वाले वक्त में हादसात को रोका जा सके। क्योंकि पीर पंचाल की बात करें तो ये काफी हिली एरिया है, दूर दराज के इलाके, पहले ही सड़कों की खस्ता हालत है, तो इस खस्ता हालत के शिकार आप न बने। आप अपनी जिम्मेदारियों को समझें, अपने बच्चों के कैरियर, अपने बच्चों की जिंदगी के बारे में सोचें, अपने बच्चों को भी तरबियत दें और अगर कहीं पे वायलेशन होती है तो मुतलका इंतजामिया को इतला दें। अगर उनकी तरफ से कार्रवाई नहीं होती है तो फिर इंतजामिया उसकी जिम्मेदार है। क्योंकि अगर ट्रैफिक पुलिस की बात करें तो अमला काफी कम होता है, जो हमारी इतलात है, और अमला कम होने की वजह से वो हर जगह पे नहीं पहुंच पाते और जब कोई हादसा होता है तो तब ट्रैफिक डिपार्टमेंट को भी कोसा जाता है। लेकिन मैं ट्रैफिक डिपार्टमेंट को भी कहूंगा कि जनाब आप अपनी जिम्मेदारियों को और मजीद जो है वो चुस्त करें और मजीद जो है वो उसके ऊपर तवज्जो दें ताकि इस तरह की वायलेशन जो है वो दोबारा से ना देखने को मिले। ये तस्वीरें आप देखने के बाद शायद ही आप समझ गए होंगे कि लोगों की जिम्मेदारी भी बनती है कि वो मुतलका इंतजामिया को, मुतलका डिपार्टमेंट को इतलात दे कि अगर कहीं पे वायलेशन हो रही है।
राजौरी जिला के कोटरंका बुदल इलाके में गुज़श्ता दो दिन कबल जो है एक हादसा रोनमा हुआ और जिसमें सत्रह लोग जो है वो एक टाटा सुमो के अंदर सवार थे और लोगों के अंदर गुस्सा देखने को मिला। कहा जो ड्राइवर साहिबान है उसकी लापरवाही थी। क्या लोगों को दिखाई नहीं देता है कि हमारी भी ज़िम्मेदारी है कि ये गाड़ी ओवरलोड है, हम इसके ऊपर क्यों बैठे, हम अपनी जान को क्यों खतरे में डालें? लोगों को भी अपनी ज़िम्मेदारी समझनी होगी। अगर कोई ड्राइवर आपको ज़बरदस्ती बिठाता है तो आप जो है वो मुतलका डिपार्टमेंट को इतलात दें। और मैं ज़िला इंतजामिया राजौरी और ट्रैफिक डिपार्टमेंट से ये भी कहूँगा कि आप हर गाड़ी के ऊपर ये वाज़ेह कर दें कि हर गाड़ी के ऊपर उसके ट्रैफिक डिपार्टमेंट का जो है वो एक नंबर ज़रूर होना चाहिए, जिसके ऊपर आम लोग जो है वो देख सके उस नंबरात, उन नंबरात को और इतलात भी जो है वो आप लोगों को देख सके। मज़ीद खबरों के लिए बने रहिए the world relation के लिए, लेकिन उम्मीद रहेगी कि ये खबर आपको अच्छी लगी होगी और अपनी कमेंट बॉक्स में राय भी जो है वो ज़रूर दे सकते।